हेलो इंबस्टर्स, वेल्कम टू धमा का स्टॉक चैनल, आज हम लोग एनालाइस करेंगे संदूर मैक में शेयर के बारे में, तो देखिए ये शेयर आपका आज के देपर क्लोज हुआ है तो अब हम लोग क्या करें इसका एकन प्रसचार्ड एनलाइसिस करेंगे तो अभी देखिए माइन स्कीन पे इस सेर का बिना इंडिकटर लगा हुआ डेली चाट ओपन कर लिया तो पहला चीज़ देखिए इस जगह पे यहाँ पर मैंने क्या कि एक लाइन डोक है जो कि अपका इस सेर के एक स्टॉंग स्टेंड लाइन है सपोड लाइन ठीक है इस ए बार सपोड ले रहा है सेर आपका ऊपर की तरह भी भाग रहा है ठीक है और एक चीज़ देखिए इस जगह पे यह आपका था दो हर्चर 21 में का मैना उस टाइम पे इस सेर के प्राइस कितना चल रहा है लगब चोदा सो बीस सो इस रेंज में चल रहा था और अभी कितना च चार में चले जाएंगे और वहाँ पर जाकर देख लेंगे इंडिकेटर हम लोगों को इस सेर के बारे में कहका इंडिकेशन दे रहा है ओके तो अभी देखिए इंडिकेटर लगा हुआ डेली चार भी मैंने स्कीन पर उपन कर दिया पहला क्या चीज देखिए यह आपर ज उपर टेम ने सेल सिगनल भी यहाँ पर दिया था लेकिन यह जो स्केंडल जितना भी गीरा 50 डेस का जो मोडिंग अबर जे इसको टोन नहीं पाया और यहाँ पर सपोर्ट लेते हुए आज के डेपर यहाँ पर हम लोगों को फीड से एक पॉजिटिव केंडल दिख रहा है जो कि एक अच्छा बात है क्योंकि अगर पास्ट हिस्ट्री में देखेंगे जब भी आपका 50 डेस का जो मोडिंग अगर जे यह आपके सेयर में सपोर्ट लिया है तब भी आपका सेयर आपका उपर की तरह भी भागा है और डेली चार्ट के हिसाब से अभी सेयर आपका 50 ड अब लगार बत करेंगे तो देखिए डिली चार्ट में हम लोगों को एक अपका टेक्निकली एक इंडिकरेशन बिल रहा है लेकर अब लगार देखेंगे तो यहां पे हम लोगों को एक अप्टेमित दीख रहा है तो चुज़ों को और भी अच्छी तरीकर सेमझने के weekly chart पे तो अभी देखिए मैंने इस share का weekly chart भी open कर लिया है आगर आप लोग ध्यान से देखेंगे इस जगह पे यह आपका time था 2020 मार्च का मैना इस time पे इस share के price चला था लगबग अगर देखेंगे तो क्लिवली हम लोग को एक अप्टेनी दिखेगा एन आपका लगबग दो साल के अंदर इस share में 6 गूना return दे चुका है जो कि बहुत ही अच्छा return होता है तो चीजों को और भी अच्छी तरीके से मज़ने के लिए हम लोग अली सीधे चले जाएंगे इंडिकेटर लगवा उटली चार्ट पर ओके तो अभी देखिए मैंस कीन पे इस share का इंडिकेटर लगवा उटली चार्ट भी ओपन के लिए अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे से देखेंगे तो इस जगह पर आप लोग पता चल लगा कि देखिए यह आप का था लग अगर पिछले वीक में हम लोगों को थोड़ा वो तो आप एक गिरा बैट देखने को मिला था लेकिन एस से जितना भी गिरा देखिए सूपर टेन का जो इस वाला सपोर्ट लेवल है इसको तोर नहीं पाया और यहां को सपोर्ट लेते हैं इस वीक में फिर से हम लोगों को एक पॉजिटिव के अंदली फॉर्मत आप दिख रहा है और वीकली चार्ट के हिसाब से अभी इस से अरपका 50 डेस, 100 डेस and 200 डेस मुविन अवरस से उपर ही है और वीकली चार्ट में ओवर्ण हम लोगों को एक बूलिस सावी दिख रहा है तो चीजों को और भी अच्छी तरीके समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे सीधे चले जाएंगे इस सेरका एकपर मंतली चार्ट पे तो अभी देखी मैंने स्कीन पे इस चार का मंतली चार्ट भी ओपन कर लिया तो यह देखी आपका डिसंबर 2021 का महिना था यह पे बहुत जबर्दस और पॉजिटिव केंडल फर्म होता और इस केंडल में सूपर टेम ने बाई सिगनल भी दिया था फिर देखिए मतलब पि अब करेंगे तो अब करेंगे ने चले सब्सक्राइब के लेंगे लेकर उससे पहले आप लोगों से एक रिकोश्ट है अगर आप लोग मेरे चनल पे नए है तो मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा और होश रहकर तो बेल आइकन में भी क्लिक कर लिजीगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अप्लेट करूँ आप लोगों के पास आटोमेटिक मोटिपिकरशन चला जाए और एक बात पूरा वीडियो देखने के बात अगर आप लोगों कोई वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे कुछ भी इंफर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कर देजीगा क्यूंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज अच्छा तैस्या धुनके इसको उपर वीडियो बनाने के लिए एनरजी दता है अभी इसका हम लोग थोड़ा सा fundamental data भी चेक कर लेंगे कैसा है क्या है तो देखिए पहला चीज़ Finstern ने इस company का 4 out of 5 का rating दिया जो कि एक बहुत ही अच्छा rating है इस company का market capital है 2340.28 करोर enterprise value है आपका 2574.83 करोर and PE ratio है only 4.58 इस company के उपर अभी आपका debt थे रूपीज 365.81 करोर का तो इसका debt equity ratio निकल के आ रहा है वो आपका आ रहा है 0.37 अगर किसी भी company का debt equity ratio एक और एक से कम होता है तो हम जोशको अच्छा मांत है और यापे एक से कम ही है इस company का cash flow as per profit का ratio है 1.14 अगर किसी भी company का cash flow as per profit का ratio एक और एक से जादा होता है तो हम लग उसको अच्छा मांता है और यापे एक से जादा ही है इस company का EPS मतलब earning part share है रूपीज 567.10 return on equity है 16.80% and ROC आपका है 22.34% जो की मेरे हिसाब से अच्छा ही है इस company में promoters का holding है 73.18% अगर किसी भी company में promoters का holding 40% और उससे जादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मांता है और यापे 40% से जादा ही है और एक अच्छा बात है देखिए September 2021 क्वाटर तक इस company के जो इस company में जो promoters का holding था उसका अपका 53.1% share place था लेकिन December 2021 में company के promoters ने पूरा जो pledging share है उसको zero कर दिया जो की एक अच्छा बात है मतलब अभी जो आपका 73.18% promoters का holding है इसमें आपका कुछ भी share place नहीं है तो fundamentally अभी हम लोगों ने जितना भी data देखा मेरे हिसाब से सभी data सही था और technical chart भी इसका बहुत ही अच्छा है तो मेरे हिसाब से अभी जो इसका current market price चले लगबर 2400 का इसी price पे अगर इससे आपको खरिदा जाए मतलब लगबर किसी price पे अगर इससे आपको खरिदा जाए और अगर आप लोगों का मज़रिया minimum 340 दिन का भी है तो मुझे जो लगता है कि 30-40 दिन के अंदर ASAR आपका 2700 का जो target है और भी अचिव कर जाएगा लेकिन कुछ भी action लेने से पहले आपका जो financial advisor है उससे आपका जोड़ consult कर लिजेगा क्योंकि मैं कोई से भी register person नहीं हूँ और मैं आपके किसी भी तरीक का कुछ भी tips नहीं देता हूँ तो मैं क्या करता हूँ मेरा जीतना technical and fundamental का knowledge है उसके उपर base करके वीडियो बना के आप लोगों को शही information देने की कोशिश करता हूँ कि कौन से टेक्निकली कैसा है कौन से फंडमेंटली कैसा है तो आज के लिए इतना ही पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्नवाद